Good morning everyone, welcome back to my YouTube channel. My name is Vatika Singh और आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि how to make a commerce lesson plan, जहां हमारा प्रकरण है INTERNET BANKING। तो अपने इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको यह बता दूं कि अगर आप पहली बार हमारे वीडियो को देख रहे हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लो, ताकि जब भी मैं अपना नया वीडियो अपलोड करूंगी तो उसकी नोटिफिकेशन, उसकी अपडेट आपको जल्द ही मिल जाएगी। तो कॉमर्स का लेसन प्लान बनाने के लिए आपको सबसे पहले बीचों बीच सेंटर में आपको लिखना होता है पाठ योजना। इसको हम हेडिंग या टैग लाइन कहते हैं, या बिल्कुल ही बीचों बीच सेंटर में और बोल्ड में और बहुत ही सुंदर ढंग से इसको लिखना होता है। आप इसको जितना सुंदर लिख सकते हैं आपको इसको इतना सुंदर लिखना होता है। उसके बाद आप लिखते हो विद्यालय का नाम। आप जिस विद्यालय से अपना B.Ed, BTC, डीएलएड कर रहे होते हैं उस विद्यालय का आपको यहाँ पे नाम लिखना होता है। उसके बाद आप लिखते हो दिनांक। जिस डेट को आप अपनी पाठ्य योजना बनाते हो उस डेट को यहाँ पे आपको दिनांक में लिखना होता है। उसके बाद आप लिखते हो विषय। जिस विषय के बारे में आप पाठ्य योजना बना रहे हैं उस विषय को यहाँ पे आपको लिखना होता है। जैसा कि आपने देखा हमने यहाँ पे विषय में कॉमर्स लिखा हुआ है, यानी कि हम कॉमर्स की पाठ्य योजना बना रहे हैं इसलिए हमने विषय में कॉमर्स लिखा हुआ है। उसके बाद आप लिखते हो चक्र। बच्चों को पढ़ाने के दौरान आपका जो भी पीरियड होता है उस पीरियड को आपको चक्र में लिखना होता है। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं हमने चक्र में फर्स्ट लिखा हुआ है, यानी कि बच्चों को पढ़ाने का पीरियड हमारा यहाँ पे फर्स्ट है इसलिए हमने चक्र में फर्स्ट लिखा हुआ है। उसके बाद आप लिखते हो कक्षा। आप जिस कक्षे की जिस कक्षे के बारे में पाठ्य योजना बना रहे हो उस कक्षा को आपको कक्षा में लिखना होता है। जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं हम एलेवेंथ क्लास के लिए पाठ्य योजना बना रहे हैं इसलिए हमने यहाँ पे कक्षा में एलेवेंथ लिखा हुआ है। उसके बाद आप लिखते हो उप विषय। यहाँ पे हमारा उप विषय बैंकिंग है। अगर आपका उप विषय है तो आप लिखोगे, अदरवाइज आप नहीं लिखोगे। उसके बाद आप लिखोगे अवधि। पाठ्य योजना बनाने के दौरान आपके टीचर, आपके मैडम अध्यापक के द्वारा आपको जो भी पाठ्य योजना बनाने के लिए समय दिया जाता है उस समय को, उस टाइम को आपको अवधि में लिखना होता है। जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं हमने यहाँ पे अवधि में थर्टी फाइव मिनट्स लिखा हुआ है, क्योंकि हमें इस पाठ्य योजना को बनाने के लिए हमारे टीचर, हमारे अध्यापक, हमारे क्लास, क्लास टीचर ने हमें थर्टी फाइव मिनट्स ही दिया हुआ है इस पाठ्य योजना को बनाने के लिए, इसलिए हमने अवधि में थर्टी फाइव मिनट्स लिखा हुआ है। उसके बाद आप लिखते हो प्रकरण। यहाँ पे हमारा प्रकरण है INTERNET BANKING, इसलिए हमने प्रकरण में INTERNET BANKING लिखा हुआ है। प्रकरण जो होता है वह पाठ का नाम होता है, यह बिल्कुल ही बीचों बीच सेंटर में और बोल्ड में और बहुत ही सुंदर ढंग से इसको लिखना होता है। उसके बाद आप एक ऐसी सीधी लाइन खींच देते हैं, इसे हम विषय का इंडेक्स कहते हैं और इसे हम ब्लैक बोर्ड एंट्री भी कहते हैं। इस ब्लैक बोर्ड एंट्री में हमने आपको संक्षिप्त में विषय के बारे में सारी जानकारियाँ दे दी हैं। उसके बाद आप लिखते हो सामान्य उद्देश्य। तो पहले मैं आपको यह बता दूं कि यह सामान्य उद्देश्य क्या होता है। यह जो सामान्य उद्देश्य होता है, जो विषय आप बच्चों को पढ़ाने जा रहे हैं उससे बच्चा क्या सीखेगा उसे हम सामान्य उद्देश्य कहते हैं और उसे ही हम सामान्य उद्देश्य में लिखते हैं। सामान्य उद्देश्य में हम अपने विषय से रिलेटेड पाँच छः सात आठ पॉइंट्स हमको लिखना होता है। और मैं आपको एक इंपॉर्टेंट बात यह भी बता दूं कि आप जैसे कि कॉमर्स की बीस पाठ योजना बना रहे हैं तो आप अपने कॉमर्स की बीसों पाठ योजना में यही सामान्य उद्देश्य आप बार-बार लिख सकते हैं। यहाँ पे हमारा सामान्य उद्देश्य में हमारा यहाँ पे सामान्य उद्देश्य में पहला पॉइंट्स है, छात्रों में कॉमर्स विषय के प्रति रुचि जागृत करके INTERNET BANKING से अवगत परिचय कराना है। दूसरा पॉइंट्स हमने यहाँ पे लिखा हुआ है, छात्रों में कॉमर्स विषय के प्रति सामान्य जानकारी देना। तीसरा पॉइंट हमने यहाँ पे लिखा हुआ है, छात्रों को INTERNET BANKING की जांच करने योग्य बनाना। चौथा पॉइंट हमारा यहाँ पे है, छात्रों को INTERNET BANKING के महत्व को चार्ट का प्रदर्शन करने योग्य बनाना। और पांचवा पॉइंट हमारा यहाँ पे है, छात्रों को INTERNET BANKING के महत्व को समझने योग्य बनाना। उसके बाद आप लिखते हो विशिष्ट उद्देश्य। पहले मैं आपको बता दूं कि ये विशिष्ट उद्देश्य क्या होता है। जो पाठ आप बच्चों को पढ़ाने जा रहे हैं उससे बच्चा क्या सीखेगा उसे ही हम विशिष्ट उद्देश्य कहते हैं। और विशिष्ट उद्देश्य हमारे तीन प्रकार के होते हैं। पहला हमारा होता है ज्ञानात्मक उद्देश्य और दूसरा हो जाता है हमारा बोधात्मक उद्देश्य और हमारा तीसरा होता है कौशलात्मक उद्देश्य। इन तीनों उद्देश्यों में लगभग आपको दो दो पॉइंट्स लिखने होते हैं। तो यहाँ पे हमारा ज्ञानात्मक उद्देश्य में हमारा पहला पॉइंट्स है छात्रों को INTERNET BANKING का प्रत्यास्मरण कराना। दूसरा पॉइंट्स हमारा यहाँ पे है छात्रों को INTERNET BANKING को स्मरण करने योग्य बनाना। बोधात्मक उद्देश्य में हमारा यहाँ पे पहला पॉइंट्स है छात्रों को INTERNET BANKING की व्याख्या करने योग्य बनाना। दूसरा पॉइंट्स हमारा यहाँ पे है छात्रों को INTERNET BANKING को समझने योग्य बनाना। यहाँ पे हमारा कौशलात्मक उद्देश्य में हमारा यहाँ पे पहला पॉइंट्स है कौशलात्मक उद्देश्य में छात्रों को INTERNET BANKING के विषय में तथ्यों का संकलन करने योग्य बनाना। दूसरा पॉइंट्स हमारा यहाँ पे है छात्रों को INTERNET BANKING से होने वाले लाभ व हानि को समझने योग्य बनाना। उसके बाद आप लिखते हो सहायक सामग्री। सहा पहले तो मैं आपको यह बता दूं कि यह सहायक सामग्री क्या होता है। जो विषय आप बच्चों को पढ़ाते हैं क्लास में, जो भी विषय आप बच्चों को पढ़ाते हैं और बच्चों को समझाने के लिए कोई भी टॉप बच्चों को समझाने के लिए श्यामपट्ट पे यानी कि ब्लैक बोर्ड पे आप जिन सामग्री का यूज करके बच्चों को समझाते हैं उसे ही हम सहायक सामग्री कहते हैं। और सहायक सामग्री के रूप में आप लिख सकते हैं चाक, डस्टर, लपेट, श्यामपट्ट, प्रकरण से संबंधित सहायक सामग्री आदि। उसके बाद आप लिखते हो पूर्व ज्ञान। पहले मैं आपको बताऊं कि यह पूर्व ज्ञान क्या होता है। यह जो पूर्व ज्ञान होता है यह लगभग सभी का एक ही समान होता है, बस यहाँ पे क्या करते हैं कि पाठ का नाम चेंज कर दिया जाता है। पूर्व ज्ञान के रूप में आप लिख सकते हैं छात्र INTERNET BANKING के बारे में सामान्य जानकारी रखते हैं।
उसके बाद आप लिखते हो प्रस्तावना प्रश्न। प्रस्तावना प्रश्न के लिए आपको तीन कॉलम बनाने होते हैं। पहला कॉलम आप बनाते हैं क्रम संख्या का कॉलम, जिसमें कि आप छात्रों से पूछे गए क्वेश्चन के क्रम को लिखते हो। दूसरा कॉलम आप बनाते हो छात्र अध्यापक क्रियाओं का कॉलम, जिसमें कि आप छात्रों से प्रश्न पूछते हो। और तीसरा कॉलम आप बनाते हो छात्र छात्रा अनुक्रिया का कॉलम, जिसमें कि छात्र आपके पूछे गए क्वेश्चन के आंसर को देते हैं। तो यहाँ पे हमारा पहला क्वेश्चन छात्रों से है, हम पैसा कहाँ सुरक्षित रूप से जमा करते हैं? तो छात्र आंसर आंसर देते हैं, हम पैसा सुरक्षित रूप से बैंक में जमा करते हैं। दूसरा क्वेश्चन यहाँ पे हमारा छात्रों से है, जो नगद जमा करने या ऋण देने का कार्य करे उस कार्य को क्या कहते हैं? तो जो नगद जमा करने या ऋण देने का कार्य करे, छात्र आंसर देते हैं, जो नगद जमा करे या ऋण देने का कार्य करे उस कार्य को बैंकिंग कहते हैं। और यहाँ पे हमारा तीसरा क्वेश्चन छात्रों से है, बैंकों में ज बैंकों में जाए बिना पैसा कैसे निकाल सकते हैं? तो छात्र आंसर देते हैं, बैंकों में जाए बिना पैसा एटीएम मशीन से निकाल सकते हैं। चौथा क्वेश्चन यहाँ पे हमारा छात्रों से है, जब हम बैंकिंग सुरक्षा घर बैठे किसी भी स्थान पर प्राप्त करें तो उसे क्या कहते हैं? तो छात्र आंसर देते हैं समस्यात्मक प्रश्न, यानी कि चौथे क्वेश्चन का आंसर छात्रों को नहीं पता है। उसके बाद हम लिखते हैं उद्देश्य कथन। उद्देश्य कथन में आप लिख सकते हैं, बच्चों आज हम INTERNET BANKING के बारे में अध्ययन करेंगे। और चौथा क्वेश्चन चौथे और करेंगे। उसके बाद आप लिखते हैं प्रस्तुतिकरण। प्रस्तुतिकरण में आप लिख सकते हैं अध्ययन अध्यापन की दृष्टि से पाठ को दो पार्ट्स में डिवाइड किया जाता है। उसके बाद आप व्याख्या करते हैं। व्याख्या करने के लिए आप चार कॉलम बनाते हैं। पहला कॉलम आप बनाते हैं शिक्षण बिंदु का कॉलम, दूसरा कॉलम आप बनाते हैं छात्राध्यापिका क्रियाओं का कॉलम, तीसरा कॉलम आप बनाते हैं छात्र छात्रा अनुक्रिया का कॉलम, चौथा कॉलम आप बनाते हैं श्यामपट्ट कार्य का कॉलम। शिक्षण बिंदु के कॉलम में आप व्याख्या लिखते हैं, छात्र छात्राध्यापिका क्रियाओं के कॉलम में आप व्याख्या करते हैं, छात्र छात्रा अनुक्रिया के कॉलम में आप लिखते हैं बच्चे ध्यानपूर्वक व्याख्या को सुनेंगे, और श्यामपट्ट कार्य के कॉलम में आप मुख्य मुख्य पॉइंट्स को लिखते हैं। तो अब हम व्याख्या करते हैं। INTERNET BANKING वह प्रणाली है जो ग्राहक को उसके नेट बैंकिंग खाते से वित्तीय और गैर वित्तीय लेन देन करने की सुविधा प्रदान करती है। यूजर वेबसाइट या ऑनलाइन एप्लीकेशन का उपयोग करके उसी बैंक, विभिन्न बैंक के अन्य खातों में अपने खाते से धनराशि ट्रांसफ़र कर सकता है। ग्राहक वित्तीय लेन देन करने के लिए रिसोर्स और माध्यम का उपयोग करता है। ग्राहक द्वारा उपयोग किया जाने वाला संसाधन कंप्यूटर, लैपटॉप या मोबाइल फ़ोन की तरह एक इलेक्ट्रॉनिक उपकरण हो सकता है। इंटरनेट वह माध्यम है जो तकनीक को संभव बनाता है। Feature of internet banking, features of internet banking, internet banking की विशेषताएँ। इस सुविधा का उपयोग करने वाला ग्राहक लेन देन और गैर लेन देन संबंधित कार्यों का संचालन कर सकता है, जिसमें शामिल है ग्राहक पहला ग्राहक खाता विवरण देख सकता है। दूसरा है ग्राहक संबंधी बैंक द्वारा किसी निश्चित अवधि के लिए लेन देन की हिस्ट्री की जांच कर सकता है। तीसरा है बैंक स्टेटमेंट विभिन्न प्रकार के फॉर्म एप्लीकेशन डाउनलोड किए जा सकते सकते हैं। चौथा है ग्राहक किसी भी तरह के bill, recharge, mobile, D T D T H D T H connection आदि का भुगतान कर सकता है। नेक्स्ट है ग्राहक ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म पर खरीद और बेच सकता है। नेक्स्ट है ग्राहक व्यापार का निवेश और संचालन संचालन कर सकता है। नेक्स्ट है ग्राहक परिवहन यात्रा पैकेज और मेडिकल पैकेज बुक कर सकता है। उसके बाद आप श्यामपट्ट कार्य में मुख्य पॉइंट्स के रूप में आप लिख सकते हैं। पहला पॉइंट्स पहला पॉइंट्स आप श्यामपट्ट कार्य में लिखेंगे, इंटरनेट बैंकिंग वह प्रणाली है जो ग्राहक को उसके नेट बैंकिंग खाते से वित्तीय और गैर वित्तीय लेन देन करने की सुविधा प्रदान करती है। दूसरा पॉइंट्स आप लिख सकते हैं श्यामपट्ट कार्य में, ग्राहक वित्तीय लेन देन करने के लिए रिसोर्स और माध्यम का उपयोग करता है। और तीसरा पॉइंट्स आप लिख सकते हैं, ग्राहक द्वारा उपयोग किया जाने वाला संसाधन कंप्यूटर, लैपटॉप या मोबाइल फ़ोन की तरह एक इलेक्ट्रॉनिक उपकरण हो सकता है। और पांचों पॉइंट्स आप लिख सकते हैं श्यामपट्ट कार्य में, इंटरनेट इंटरनेट वह माध्यम है जो तकनीक को संभव बनाता है। नेक्स्ट पॉइंट आप लिख सकते हैं श्यामपट्ट कार्य में, ग्राहक खाता विवरण देख सकता है। नेक्स्ट पॉइंट आप लिख सकते हैं श्यामपट्ट कार्य में, ग्राहक संबंधित बैंक द्वारा किसी निश्चित अवधि के लिए लेन देन की हिस्ट्री की जांच कर सकता है। नेक्स्ट पॉइंट आप श्यामपट्ट कार्य में लिख सकते हैं, बैंक स्टेटमेंट विभिन्न प्रकार के फॉर्म एप्लीकेशन डाउनलोड किए जा सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट आप श्यामपट्ट कार्य में लिख सकते हैं, ग्राहक किसी भी तरह के bill, recharge, mobile, D T H D T H connection आदि ले सकता है। उसके बाद आप इस तरह से ई कॉमर्स के बारे में डायग्राम बना के ब्लैक बोर्ड पे श्यामपट्ट कार्य में भी दिखा सकते हैं। ई कॉमर्स पे बिल, दूसरा ग्राहक परिवहन और नेक्स्ट है बिल रिचार्ज मोबाइल और ई कॉमर्स में है एच डी कनेक्शन। उसके बाद व्याख्या करने के बाद आप छात्रों से बोध प्रश्न करेंगे, जिसके लिए आप तीन कॉलम बनाते हैं। पहला कॉलम आप बनाते हैं बोधात्मक प्रश्न का कॉलम, दूसरा कॉलम आप बनाते हैं छात्राध्यापिका क्रियाओं का कॉलम, तीसरा कॉलम आप बनाते हैं छात्र छात्रा अनुक्रिया का कॉलम। बोधात्मक प्रश्न के कॉलम में आप आप छात्रों से पूछे गए क्वेश्चन के क्रम को लिखते हैं। छात्राध्यापिका क्रियाओं के कॉलम में आप छात्रों से प्रश्न पूछते हैं। छात्र छात्रा अनुक्रिया के कॉलम में छात्र आपके पूछे गए क्वेश्चन के आंसर को देते हैं। तो यहाँ पे हमारा पहला क्वेश्चन छात्रों से, यहाँ पे हमारा पहला क्वेश्चन छात्रों से है, INTERNET BANKING क्या है? तो छात्र आंसर देते हैं, INTERNET BANKING ग्राहक को उसके खाते से वित्तीय और गैर वित्तीय लेन देन की सुविधा प्रदान करती है। उसके बाद दूसरा क्वेश्चन यहाँ पे हमारा छात्रों से है, INTERNET BANKING से क्या-क्या किया जा सकता है? तो छात्र आंसर देते हैं, INTERNET BANKING से बैंक स्टेटमेंट, विभिन्न प्रकार के फॉर्म, एप्लीकेशन डाउनलोड किए जा सक किया जा सकता है। उसके बाद हम फिर से व्याख्या करते हैं, जिसके लिए हम फिर से वही सारे प्रोसेस को अपनाएँगे। हम फिर से चार कॉलम बनाएँगे। पहला कॉलम हम बनाएँगे शिक्षण बिंदु का कॉलम, दूसरा कॉलम हम बनाएँगे छात्राध्यापिका क्रियाओं का कॉलम और तीसरा कॉलम हम बनाएँगे छात्र छात्रा अनुक्रिया का कॉलम और चौथा कॉलम हम बनाएँगे श्यामपट्ट कार्य का कॉलम। शिक्षण बिंदु के कॉलम में हम व्याख्या लिखेंगे और छात्राध्यापिका क्रियाओं के कॉलम में हम व्याख्या करेंगे और छात्र छात्रा अनुक्रिया के कॉलम में हम लिखेंगे छात्र ध्यानपूर्वक व्याख्या को सुनेंगे और श्यामपट्ट कार्य के कॉलम में हम मुख्य मुख्य पॉइंट्स लिखेंगे। तो अब हम व्याख्या करते हैं। Advantage of internet banking, internet banking के लाभ। ग्राहक, पहला है ग्राहकों को किसी भी ग्राहकों को किसी भी समय और कहीं भी उसके बैंक में अस्थायी पहुँच मिलती है। दूसरा है लेन देन सुरक्ष लेन देन लेन देन सुरक्षित और अत्यधिक सुरक्षित है। दूसरा है तत्काल धन ट्रांसफर तत्काल आवश्यकता के समय यूजर की मदद करता है। नेक्स्ट है यह यूजर का यह यूजर का मूल्यवान समय बचाता है। नेक्स्ट है जब भी आए पैसे की निका जब जब भी आए जब भी आप पैसे की निकासी करते हैं तो आपके मोबाइल पर तुरंत इसकी सूचना आ जाती है, जिस वजह से आप अपने खाते की निगरानी आसानी से कर सकते हैं। नेक्स्ट है आप इसके माध्यम से आपकी बैंक के सभी कार्य कर सकते हैं, सकते हो, जैसे कि बैलेंस देख सकते हो, किसी के भी खाते में रुपए डाल सकते हैं, साथ ही एफ डी आर डी को भी खुलवा और बंद करवा सकते हैं। Disadvantage of internet banking, internet banking के हानि। सभी कार्य में कितना फ़ायदा होता है, सभी कार्य में जितना फ़ायदा होता है उस उसमें थोड़ा बहुत नुकसान भी होता है। पहला, जब नेट बैंकिंग की ज़रूरत होती है और उस वक्त सर्वर डाउन है तो आप कोई भी कार्य नहीं कर सकते हैं। कई बार ऐसा भी होता है जब कोई पैस पैसों का लेन देन करते वक्त कनेक्शन की गति धीमी या सर्वर डाउन हो जाता है तो आवे तो आपको नुकसान हो सकता है। नेक्स्ट है, यदि किसी अनजान व्यक्ति को आपके नेट बैंकिंग अकाउंट की जानकारी पता चल जाए तो आपकी बैंक में सभी रकम को वह तुरंत निकाल सकता है, जिससे आपको भारी नुकसान पहुँच पहुँच पहुँचा सकता है। नेक्स्ट है, नेट बैंकिंग को फ्री नेट बैंकिंग को फ्री बताती है, परंतु यह फ्री नहीं होता है। जब इसको इस्तेमाल करते हैं तो आपसे कई प्रकार का चार्ज लिया जाता है। नेक्स्ट है, नेट बैंकिंग के कारण अब सभी व्यक्ति को आलसी बना दिया है, जिसका असर दूसरे कार्यों में भी नज़र आता है। उसके बाद आप श्यामपट्ट कार्य में मुख्य पॉइंट्स के रूप में आप पहला पॉइंट्स आप लिख सकते हैं। पहला पॉइंट्स आप श्यामपट्ट कार्य में लिखेंगे, लेन देन सुरक्षित और अत्यधिक सुरक्षित है। दूसरा पॉइंट्स आप श्यामपट्ट कार्य में लिखेंगे, यह यूजर का मूल्यवान समय बचाता है। तीसरा पॉइंट्स आप श्यामपट्ट कार्य में लिखेंगे, नेट बैंकिंग को फ्री बनाती है और परंतु यह फ्री नहीं होता। और नेक्स्ट पॉइंट आप श्यामपट्ट कार्य में लिखेंगे, तत्काल धन ट्रांसफ़र तत्काल धन तत्काल धन ट्रांसफ़र तत्काल आवश्यकता के समय यूजर की मदद करता है। और नेक्स्ट पॉइंट्स आप श्यामपट्ट कार्य में लिख सकते हैं, इंटरनेट बैंकिंग के माध्यम से आप बैंक के सभी कार्य कर सकते हैं। नेक्स्ट पॉइंट आप श्यामपट्ट कार्य में लिखेंगे, इंटरनेट बैंकिंग के माध्यम से आप किसी के भी खाते में रुपया डाल सकते हैं। और आप श्याम श्यामपट्ट कार्य में इस तरह से डायग्राम भी बना के दिखा सकते हैं इंटरनेट बैंकिंग के बारे में। इंटरनेट बैंकिंग ग्राहक खाता विवरण देख सकता है। व्यापार का निवेश व संचालन कर सकता है। ग्राहक परिवहन, यात्रा पैकेज और मेडिकल पैकेज बुक कर सकता है। विभिन्न प्रकार के फॉर्म भर सकता है। INTERNET BANKING INTERNET BANKING लेन देन सुरक्षित सुरक्षित और अत्यधिक सुरक्षित है। उसके बाद आप INTERNET BANKING को डायग्राम से दिखा सकते हैं। INTERNET BANKING रुपए खाते में ट्रांसफ़र कर सकता है। Internet banking account balance check कर सकता है। Internet banking F D R D खुला सकता है। व्याख्या करने के बाद आप छात्रों से बोध प्रश्न करते हैं, जिसके लिए आप तीन कॉलम बनाते हैं। पहला कॉलम आप बनाते हैं बोधात्मक प्रश्न का कॉलम, दूसरा कॉलम आप बनाते हैं छात्राध्यापिका क्रियाओं का कॉलम और तीसरा कॉलम जो है कि आप बनाते हैं छात्र छात्रा अनुक्रिया का कॉलम। बोधात्मक प्रश्न के कॉलम में आप छात्रों से पूछे गए क्वेश्चन के क्रम को लिखते हो और छात्राध्यापिका क्रियाओं के कॉलम में आप छात्रों से प्रश्न पूछते हो। छात्र छात्रा अनुक्रिया के कॉलम में छात्र आपके पूछे गए क्वेश्चन के आंसर को देते हैं। तो यहाँ पे हमारा पहला क्वेश्चन छात्रों से है, INTERNET BANKING से होने वाले कोई एक लाभ को बताइए। तो छात्र आंसर देते हैं, INTERNET BANKING से होने वाले कोई एक लाभ तत्काल धन ट्रांसफ़र, तत्काल आवश्यकता के समय यूजर की मदद करता है। और दूसरा क्वेश्चन यहाँ पे हमारा छात्रों से है, INTERNET BANKING INTERNET BANKING से होने वाले कोई एक हानि को बताइए। तो छात्र आंसर देते हैं, internet bank internet banking net banking को फ्री बताती है, परंतु यह फ्री नहीं होता। जब आप इसका इस्तेमाल करते हो आपसे कई प्रकार का चार्ज लिया जाता है। उसके बाद आप छात्रों को गृह कार्य के रूप में आप छात्रों को दे सकते हैं, बच्चों आप सब INTERNET BANKING के लाभ व हानि को अच्छे से पढ़कर आइएगा। अगर आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा तो आप हमारे वीडियो को कमेंट करके बताइए कि आपको हमारा वीडियो यह कैसा लगा और आप हमारे वीडियो को लाइक करिए, कमेंट करिए और शेयर करिए। और इस पाठ्य योजना की लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है, आप वहां से लिंक को डाउनलोड भी कर सकते हैं। हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको ड्राइव लिंक, इस पाठ्य योजना की ड्राइव लिंक और ट्विटर लिंक और blogger लिंक, तीनों लिंक दे रखी है, आप डाउनलोड वहां से करके देख सकते हैं। अगर आपको कोई भी इस पाठ्य योजना को लेके कोई भी प्रॉब्लम, कोई भी क्वेश्चन मुझसे पूछना हो तो आप मुझ मुझे कमेंट सेक्शन में क्वेश्चन पूछ सकते हैं, आप मुझे मेल भी कर सकते हैं। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, ताकि मैं जब भी अपना नया वीडियो अपलोड करूंगी तो उसकी नोटिफिकेशन, उसकी अपडेट आपको जल्द ही मिल जाएगी, जिससे कि आप मेरे किसी भी वीडियो को मिस नहीं कर पाएंगे। तो हम आपसे फिर मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो के साथ।